रंग कोई बेशर्म नहीं होता, बेशर्म लोग होते हैं।
जी।
यही भगवा को मानने वाले बेशर्म बना रहे हैं।
जी।
मैंने कई फ़िल्में देखी हैं, जैसे भोजपुरी में इन्हीं के तीन सांसद हैं। निरहुआ को आप जानते हैं, दिनेश लाल निरहुआ
बिल्कुल, आजमगढ़ के।
और रवि किशन जी, मनोज तिवारी जी।
बिल्कुल। जी।
मैं आपको इनका इनकी वीडियो दिखा सकता हूँ।
हम्म।
और इन्होंने तो भगवा रंग की साड़ी पहना के और चारपाई पे लेट के हीरोइन के साथ फ़िल्में शूट की हैं।
हम्म। हम्म।
तब ये तब ये बेशरम रंग नहीं था।
नमस्कार, मैं हूं आलोक और आप देख रहे हैं times of UP. Times of UP के पहले एपिसोड मेरा गांव मेरा देश में आज मुद्दे की बात करेंगे। वह बात जो आजकल देश में सरगर्मियां बटोर रहा है। इस समय वैसे सर्दी का मौसम है और सर्दी के मौसम में अगर अलाव जल रहा हो और उसके पास आप बैठे हो तो गर्मी का एहसास होता है। लेकिन Pathan movie के बनने के बाद जो सरगर्मियां हमारे देश में चल रही हैं, तरह तरह तमाम मेन स्ट्रीम मीडिया में जो डिबेट हो रहे हैं, बेरोजगारी, महंगाई और इन सब चीज़ों से इतर आज मूवी पर डिबेट होने लगे हैं। उसी पर बातचीत करने के लिए हमारे पास मौजूद हैं, चूँकि इसमें हम एक गांव में हैं और गांव के लोग इस मूवी के बारे में क्या सोचते हैं। क्योंकि हमारा देश लोकतांत्रिक देश है, यहाँ रंगों में विविधता पाई जाती है, लेकिन अब उसी देश में रंगों को धर्मों में बांट दिया जाता है। तो ऐसे समय पर इन मुद्दों पर बात करना बेहद लाजमी हो जाता है। हमारे पास मौजूद हैं रहने वाले आर्मी से रिटायर एक्स मेजर सूबेदार, उन्हीं से बातचीत करेंगे। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank
क्या लग रहा है इस समय Pathan movie Shahrukh Khan की आई और इसके बाद से अचानक ऐसी कंट्रोवर्सी हुई देश में, चारों तरफ रंग को लेकर विवाद पैदा हो गया है, क्या ये विवाद जायज़ है?
you. विवाद जायज़ है और इसको किसी धर्म को लेकर कभी भी पिक्चर नहीं बनाना चाहिए।
जी। हम्म,
समाज की सेवा के लिए, समाज के उद्धार के लिए, समाज की कमियों को दूर करने के लिए किया जाए, ऐसी पिक्चर बनाना चाहिए।
जी। हम्म।
जो
नहीं, इसमें फिल्म में मुझे तो नहीं लगता है कि besharm rang में ऐसा कुछ धर्म को लेकर कुछ कहा गया है। ऐसे तो रंगों को पहनकर बहुत सारे लोग आ, काम करते रहे हैं।
धर्म को लेकर ही कहा गया है, क्योंकि टारगेट बनाया जा रहा है, चाहे मूक भाषा में, चाहे प्रत्यक्ष में, चाहे परोक्ष में, इसका टारगेट जो है धर्म से ही मिलता है।
जी। हम्म, हम्म। आपको क्या लगता है, इन्होंने कहा कि ये विरोध जायज है, आपको क्या लगता है?
भाई देखिए, अपने अपने हिसाब से अपना अपना दृष्टिकोण है।
जी।
इससे पहले भी बहुत बार फ़िल्में बन चुकी हैं जिसमें भगवा रंग का इस्तेमाल हुआ है और रंग कोई बेशर्म नहीं होता, बेशर्म लोग होते हैं।
हम्म। जी। जी। जी।
अब इस रंग को ज़बरदस्ती यही भगवा को मानने वाले बेशर्म बना रहे हैं।
हम्म। जी। कैसे?
और अभी मैंने देखा ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट पहले उसका जो ट्रेलर आया है, उस पर 103 मिलियन व्यूअर्स हो चुके हैं।
हम्म। जी। हम्म।
मैं नहीं समझ रहा हूँ कि इसकी ये प्रचार कर रहे हैं कि इसका विरोध कर रहे हैं।
जी।
फ़िल्म आने से पहले ही उस पर 103 मिलियन व्यूअर्स आ चुके हैं।
हम्म जी।
तो हमें तो ऐसा लग रहा है कि ये अपरोक्ष रूप से Shahrukh Khan का सपोर्ट कर रहे हैं, उसकी कमाई बढ़ा रहे हैं।
क्या लगता है आपको ये Shahrukh Khan की, आप तो जो भगवा का विरोध कर रहे हैं, जो लोग रोड पर आ गए हैं कह रहे हैं Pathan movie मत देखो, अभी देखो, एक अयोध्या जी के, अयोध्या के जो एक बाबा थे उन्होंने कहा जिंदा जला दूंगा, तो आपका कहने का मतलब ये लोग बी टीम बनकर काम कर रहे हैं Shahrukh Khan का?
Shahrukh Khan के बी टीम नहीं बन के काम कर रहे हैं, वो हो ही जा रहा है कि Shahrukh Khan को फ़ायदा मिल रहा है।
जी।
बाकी ये भगवा रंग मैंने कई फ़िल्में देखी हैं, जैसे भोजपुरी में इन्हीं के तीन सांसद हैं, निरहुआ को आप जानते हैं, दिनेश लाल निरहुआ
हम्म। बिल्कुल, आजमगढ़ के,
और रवि किशन जी, मनोज तिवारी जी।
बिल्कुल। जी।
मैं आपको इनका इनकी वीडियो दिखा सकता हूँ।
हम्म।
और इन्होंने तो भगवा रंग की साड़ी पहना के और चारपाई पे लेट के हीरोइन के साथ फ़िल्में शूट की हैं।
हम्म। हम्म।
तब ये तब ये बेशरम रंग नहीं था।
नहीं तो ऐसा
ये केवल Shahrukh Khan की वजह से बेशर्म रंग हुआ है और ऐसा नहीं है।
हम्म।
मैं अभी आपको दिखाता हूँ Deepika Padukone, ये कंगना रनौत, अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको दिखा रहा था, उन्होंने ऐसे आदमी के ऊपर पैर रख के शूट किया है कि जिस भगवा पहन रखा है, वो वहाँ वो बेशरम नहीं रंग होता।
जी। जी जी जी। जो भगवा पहना है। जी। लेकिन कुछ कुछ तो बात रही होगी, कुछ तो बात रही होगी।
तो इसको तो ज़बरदस्ती आप बात कुछ नहीं है, बात का बवंडल केवल बनाया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
आप उस फ़िल्म के जो रिलीज अभी नहीं हुई है, शायद संभवतः छब्बीस तारीख को होगी, उसके ट्रेलर को देखिए।
जी। जी।
उस गाने में ये, कम से कम मुझे तो लगता है पाँच सात रंग के कपड़े पहन रखे उन्होंने, और उसमें हरा भी है, सफ़ेद भी है, और भगवा भी है, और पीला भी है।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
तो हमारे समझ से जो जो धर्म जिस जिस रंग को मानते हैं उन सबको उसका विरोध करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
मुसलमानों को हरा रंग का विरोध करना चाहिए, उसने बिकनी और बरा पहनी है।
जी। हम्म।
ईसाइयों को सफ़ेद रंग से होना चाहिए।
जी।
तो हमें हमारे समझ तो जिस हिसाब से बात कर रहे हैं तो कोई रंग नहीं, अगर वो कपड़ा नहीं पहनेगा तो कोई रंग नहीं आएगा, निर्वस्त्र होके वो शूटिंग करे भाई।
देखिए, आपके हिसाब से लगता है कि ये जो है Shahrukh Khan को फ़ायदा पहुंचाया जा रहा है, लेकिन अगर ऐसी बात है, ऐसी बात है तो अगर आप खुद को कहते हैं जगत गुरु परमहंसाचार्य, बहुत पहले सुर्खियों में आए थे, उन्होंने कहा था देश को हिंदू राष्ट्र घोषित कर दो नहीं तो मैं पानी में डूबकर जान दे दूंगा।
बस वही पहुंचाया जा रहा है। हाँ हाँ, मैंने भी वो वीडियो देखी।
उन्होंने कहा जिंदा जला दूंगा। तो अगर ऐसी बात है, उन्होंने सरेआम मीडिया पर कह रहे हैं जिंदा जला दूंगा, इस तरीके के इतने बड़े स्तर पर लोग विरोध कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि जो है फायदा पहुंचाया जा रहा है।
भाई देखिए, अब वो भगवा रंग के चोले में रंगे हुए हैं तो वो तो कुछ भी कह सकते हैं, उनके पास परमिशन है।
हम्म।
और मुझे समझ, मैं तो मैंने बचपन में थोड़ी बहुत बाबा जी के दबाव में, पिताजी के दबाव में कुश्ती लड़ी है, तो हमारे लंगोटे का रंग ही भगवा था।
हम्म।
और शायद अभी भी जितने ब्रह्मचारी साधु संत होते हैं ये लंगोटा ही भगवा पहनते हैं, तो इनको तो वहाँ भगवा पहनना ही नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
भगवा तो अगर इतनी वो है तो केवल प्राचीर पे फहराया जाना चाहिए, उसका इस्तेमाल नहीं।
नहीं, इनका कहना है कि गाना जो है उसमें besharm rang करके उन्होंने गाना बना दिया है उसमें।
बनाया है गाना बेशरम रंग करके बनाया है, लेकिन उस नौ और दस रंग में केवल यही एक बेशरम रंग है।
हम्म। एक लाइन में आप क्या कहना चाहते हैं, जो विरोध हो रहा सही है या गलत?
भाई अपनी अपनी सोच है, हमारे तरफ से तो गलत है, हमारे तरफ से तो प्रमोट किया जा रहा है।
नहीं, आप क्या सोचते हैं? गलत विरोध है। हम्म।
भाई एक सौ तीन मिलियन व्यूअर्स अभी फिल्म रिलीज ना होने से पहले ट्रेलर, गाने के ट्रेलर में ही हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
कौन सा विरोध कर रहे हो आप?